कैसे पता करें कि हमारे कंप्रेसर तक सप्लाई पहुंच रही है? ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, हमारे एक दोस्त ने पूछा है कि कैसे पता करें कंप्रेसर तक सप्लाई पहुंच रही है, क्यों ये कन्फ्यूजन क्यों होता है? क्योंकि ना जब कंप्रेसर स्टार्ट नहीं होगा तो हम उसे कैसे चेक करेंगे कि हमारे कंप्रेसर तक सप्लाई पहुंच रही है या फिर पहुंच रही है उसके बाद भी स्टार्ट नहीं हो रहा है, तो आखिर कैसे पता करें? तो चलिए सीखते हैं उसे कि किस तरह से पता कर सकते हैं, टेस्टिंग कैसे करनी होती है ये समझ लीजिए, ताकि आप फाइनली आप पता कर पाएँ कि हमारे कंप्रेसर में फ़ॉल्ट है या फिर कहीं कनेक्शन में फ़ॉल्ट है। तो इन स्टार्टिंग कहाँ से करनी होती है, आप इंडोर से पहले जो आउटपुट सप्लाई निकलता है कम्युनिकेशन का, जो हमारा कंट्रोल वायर जो निकलता है जो कंप्रेसर को स्टार्ट करने के लिए, वहाँ पर पहले न्यूट्रल और लाइन चेक करेंगे कि वहाँ से आउटपुट सप्लाई निकल रही है। वहाँ से तो हो गया कि हमारा 220 का करंट आ रहा है। अब जो आउटडोर में इनपुट हम देते हैं ना, वहाँ पर लिखा होता है वी सी एफ या फिर कुछ और अलग-अलग कंपनी में अलग-अलग तरह से लिखा होता है। तो आप न्यूट्रल और जो कमांड लाइन जो निकल रहा है वहाँ पर चेक करेंगे। पहले देखिए, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, कंप्रेसर को वहाँ पर खोलने की, टर्मिनल निकालने की ज़रूरत नहीं है, वो तो लास्ट में करते हैं। पहले यहाँ पर इनपुट सप्लाई चेक कर लेंगे आउटडोर में कि यहाँ पर सप्लाई अगर मिल रही है तो भी कंप्रेसर स्टार्ट नहीं हो रहा है, तब हम वहाँ पर सप्लाई मिल गई 220 का, तब हम कंप्रेसर, तब हम खोलेंगे पूरे कवर को, टॉप कवर फ्रंट कवर खोलेंगे और कंप्रेसर में जो तीन टर्मिनल लगे होते हैं लास्ट में वो चेक करना है, वही आपका क्वेश्चन है। वहाँ पर तीनों टर्मिनल को जो तीन वायर लगते हैं वहाँ पर कॉमन स्टार्टिंग रनिंग का, तो तीनों वायर को वहाँ से निकाल देना है। तीनों वायर को जब निकालेंगे सप्लाई बंद करके, तो वहाँ पर पहले हम टर्मिनल को चेक कर लेंगे कि क्या तीनों पर कंटिन्यूटी आ रही है। अगर तीनों पे कंटिन्यूटी आ रही है मतलब कंप्रेसर का वाइंडिंग सही है। अब हम सप्लाई चेक करेंगे। सप्लाई कैसे चेक करेंगे, न, तीनों तार को अलग-अलग कर देंगे ताकि शॉर्ट ना होने पाए। उसके बाद ऑन करेंगे पावर को, इंडोर को ऑन करेंगे। अब यहाँ पर देखिए ना, वहाँ पर स्टार्टिंग छोड़ दीजिए, स्टार्टिंग को चेक करने की ज़रूरत नहीं है, स्टार्टिंग तो सिर्फ स्टार्ट करने के काम में आता है। तीन तार होते हैं, कॉमन, रनिंग और स्टार्टिंग, तो स्टार्टिंग को छोड़ दीजिए आप। आपको चेक करना है एक कॉमन में और एक रनिंग में, दोनों वायर में आपको वो चेक करना है। अगर 220 का करंट मिल रहा है फिर भी कंप्रेसर स्टार्ट नहीं हो रहा है तो कंप्रेसर में फॉल्ट है। अगर आपको 220 का करंट वहाँ पर नहीं मिल रहा है, लास्ट में जो टर्मिनल पर लगाते हैं, ध्यान में रखिए तीनों वायर जो टर्मिनल पे लगाते हैं, अगर 220 का करंट नहीं मिल रहा है तो फिर समझ लीजिए कि आपके सर्किट में, आपके वायरिंग में कहीं प्रॉब्लम है, उसको चेक करिए। कभी-कभी होता है कि चूहे काट देते हैं या फिर किसी वजह से तार जल के कट जाता है, तो उसकी वजह से भी सप्लाई नहीं मिल पाती है कंप्रेसर को। तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं।
अब एक चीज़ प्लस पॉइंट में बताना चाहूँगा कि कंप्रेसर अगर टर्मिनल आप चेक कर रहे हैं कंटिन्यूटी उसकी, तो अगर कंप्रेसर हीटअप हुआ पड़ा है तो किसी एक जो कॉमन होता है उस पर कंटिन्यूटी नहीं आएगी। रनिंग और कॉमन या फिर स्टार्टिंग या कॉमन पर चेक करेंगे तो वहाँ पर कंटिन्यूटी बजर नहीं बजेगा, क्योंकि वो ओवरहीट होकर के ट्रिप हुआ रहता है कंप्रेसर। उसको पहले ठंडा करें, ठंडा करने के बाद ही टर्मिनल चेक करें, तभी आपको रिजल्ट मिलेगा। तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं कि आपके कंप्रेसर तक सप्लाई पहुंच रही है या फिर नहीं। अब अगर मैं बताने में कुछ भी भूल कर दिया हूं तो आप फिर से आप पूछ सकते हैं, मैं उसे बताने की कोशिश करूंगा, क्योंकि इतना अच्छे से डिटेल्स में बताया हूं, समझ में तो आ ही जाना चाहिए जिस तरह से बचा बताया हूं। तो मुझे लगता है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपके लिए यूजफुल रहा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। और लास्ट में बताना चाहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लें, ताकि जितनी भी वीडियो मैं बनाऊँ आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल पाए और वीडियो को देख पाए सबसे पहले। तो आज के लिए बस इतना ही था, अगले वीडियो में फिर जल्दी मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ।